devbhumi Uttarakhand. कहते हैं ऋषि मुनियों ने सैकड़ों साल तपस्या करके इसे दिव्य भूमि बनाया है, जिसका वैभव पाने के लिए श्रद्धालु मीलों की यात्रा करके अपने भगवान के दर्शन को आते हैं। devbhumi Uttarakhand, जिसकी हवा में है गंगा आरती की सुगंध और शाम स्वयं में समेटे है ढेर सारी शीतलता। समस्त भारत की सबसे विशाल और पवित्रतम नदियों का उद्गम स्थल है Uttarakhand. गंगा, यमुना और सरस्वती जैसी जीवनदायी पवित्र नदियों का उद्गम स्थल है Uttarakhand. Uttarakhand के वैभव को और वैभवशाली बनाने की दिशा में अनेकों प्रयास हो रहे हैं। Uttarakhand के इंफ्रास्ट्रक्चर को विकसित किया जा रहा है। Uttarakhand के विकास कार्यों को लेकर हम पहले भी कई वीडियो बना चुके हैं। उसी कड़ी में आज हम बात करने जा रहे हैं Tehri जिले में भागीरथी नदी पर हाल ही में बनकर तैयार हुए dobra chanti pul के बारे में। Uttarakhand राज्य स्थापना दिवस यानी 9 नवंबर 2020 को प्रदेश को dobra chanti pul का तोहफा मिला। ये भारत का सबसे लंबा सिंगल motorable bridge है जो Tehri Uttarakhand में बनकर तैयार हुआ है। Tehri बांध बनने के बाद Pratapnagar और आसपास की लगभग 3 लाख की आबादी को बहुत लंबा रास्ता तय करना पड़ता था, क्योंकि भागीरथी नदी के ऊपर जो पुराना पुल था वो टूट चुका था। इसी वजह से यहां के आसपास के लोगों को आवागमन के लिए बहुत परेशानी होती थी। लेकिन अब dobra chanti pul के बन जाने के बाद Pratapnagar के लोगों को इस पुल के रूप में एक बहुत बड़ा तोहफा मिला है। Pratapnagar जाने के लिए लोगों को पीपल डाली और भल्ल्याना रोड से जाना पड़ता था, लेकिन पुल बनने से नई Tehri से डोबरा पुल पार कर Pratapnagar पहुंचना अब आसान हो गया है। इससे Pratapnagar और आसपास की लगभग 3 लाख की आबादी को कई तरह की दिक्कतों से भी छुटकारा मिल गया है। अब तक नई Tehri से 5 घंटे का सफर तय कर Pratapnagar पहुंचा जाता था, लेकिन अब इस पुल का निर्माण हो जाने के बाद ये सफर मात्र 1.5 घंटे का रह गया है। Tehri बांध प्रभावित Pratapnagar और उत्तरकाशी के गाजणा क्षेत्र की बड़ी आबादी को जोड़ने वाले dobra chanti pul की कुल लंबाई 725 मीटर है। इसमें Suspension Bridge 440 मीटर लंबा है। इसमें 260 मीटर आरसीसी डोबरा साइड और 25 metre steel girder Chanti side है। पुल की कुल चौड़ाई सात मीटर है, जिसमें मोटर मार्ग की चौड़ाई साढ़े पाँच मीटर है, जबकि फुटपाथ की चौड़ाई दशमलव सात पाँच मीटर है। टिहरी झील पर बने देश के सबसे लंबे Dobra Chanti Suspension Bridge, या यूँ कहें कि इस झूला पुल का निर्माण कार्य 2006 में शुरू हुआ था, लेकिन वर्ष 2010 में डिजाइन फेल होने के कारण इसे बंद करना पड़ा। तब तक पुल निर्माण पर एक दशमलव तीन पाँच अरब की रकम खर्च हो चुकी थी। इसके बाद वर्ष 2016 में लोक निर्माण विभाग निर्माण खंड ने एक दशमलव तीन पाँच अरब की लागत से दोबारा निर्माण कार्य शुरू किया। पुल के डिजाइन के लिए अंतर्राष्ट्रीय निविदा जारी की गई, जिसके बाद पुल का नया डिजाइन दक्षिण कोरिया की कंपनी योसीन से तैयार कराया गया, जिसके बाद अब ये पुल बनकर तैयार है। चौदह साल से बाँध प्रभावित क्षेत्र Pratapnagar, थौलधार और उत्तरकाशी के गाजना पट्टी की लगभग तीन लाख की आबादी के आवागमन की सुविधा को ध्यान में रखकर बनाए गए इस पुल को आम जनता के लिए अब खोल दिया गया है। दोस्तों, अब इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए विषय के साथ। जय भारत।